प्रस्तुत है Cheer for Paris का चौथा भाग, ओलंपिक खेलों में भारतीय hockey.
Cheer for Paris. इतिहास के पन्नों पर कुछ ऐसी तहरीरें होती हैं जिन्हें कभी मिटाया नहीं जा सकता और अपने खेल कौशल से ऐसी ही तारीख लिखी है भारतीय हॉकी टीम ने। हॉकी की दुनिया में भारत का लगातार तीन दशकों तक एक छत्र राज था। इस दौरान ओलंपिक में जब भी टीम खेलने उतरती, प्रतिद्वंद्वी खिलाड़ियों के पांव डगमगाने लगते थे। मुकाबलों में हराना तो छोड़ दीजिए, भारत के खिलाफ एक गोल करना भी विरोधी टीम के लिए नाको चने चबाने जैसा था। आज के इस अंक में हम आपको भारतीय हॉकी की ओलंपिक की यात्रा पर लेकर चलेंगे और बताएंगे भारतीय हॉकी ने ओलंपिक में कैसे राज किया और कैसे ऊपर चढ़ती चली गई और जब उतार आया तो उतरती भी चली गई। एक दौर ऐसा भी आया जब भारतीय हॉकी टीम ओलंपिक के लिए क्वालिफाई भी नहीं कर पाई। आगे बढ़ें, इससे पहले आपको बता दें कि भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक में आठ स्वर्ण, एक रजत और तीन कांस्य पदक जीते हैं। शुरुआत करते हैं ओलंपिक में हॉकी खेल के पदार्पण से। ओलंपिक में पहली बार हॉकी को 1908 के लंदन ओलंपिक्स में शामिल किया गया। तब छह टीमों ने इस स्पर्धा में भाग लिया, इनमें भारत शामिल नहीं था। 1908 के ओलंपिक्स में इंग्लैंड ने आयरलैंड को 8-1 से हराकर गोल्ड मेडल जीता था। इसके बाद 1912 के स्टॉकहोम ओलंपिक्स में हॉकी को शामिल नहीं किया गया। हालांकि 1920 के एंटवर्प ओलंपिक में एक बार फिर से हॉकी को ओलंपिक में प्रवेश मिला, जहां पर ग्रेट ब्रिटेन ने अपने तमाम मैच जीतकर गोल्ड मेडल हासिल किया। 1924 के पेरिस ओलंपिक्स में हॉकी एक बार फिर से शामिल नहीं थी। 1928 के एम्स्टर्डम ओलंपिक्स में हॉकी की दमदार वापसी हुई। दमदार इसलिए भी कह सकते हैं क्योंकि इस बार रिकॉर्ड नौ टीमों ने भाग लिया, जिसमें भारतीय हॉकी टीम भी शामिल थी। भारतीय हॉकी टीम ने इन ओलंपिक खेलों में कमाल कर दिखाया। इन ओलंपिक खेलों के फाइनल मैच में भारत ने तेईस हजार फैंस के सामने नेदरलैंड्स को तीन शून्य से मात देकर स्वर्ण पदक पर कब्जा किया। हॉकी के जादूगर कहलाने वाले दादा ध्यानचंद ने दो और जॉर्ज मार्टिन्स ने एक गोल दाग कर भारतीय हॉकी के स्वर्णिम युग की शुरुआत की। पूरे टूर्नामेंट में भारत ने कुल उनतीस गोल किए थे, जिनमें से पंद्रह गोल तो अकेले ध्यानचंद ने दागे थे। किस तरह भारतीय हॉकी टीम ने ओलंपिक्स का सफर शुरू किया, इस पर रोशनी डाल रहे हैं हॉकी के विशेषज्ञ ए अरुमुगम।
इंडिया ने फर्स्ट ओलंपिक्स खेला है आम्स्टरडम में 1928 में। उस टाइम इंडिया जो आम्स्टरडम जाने के पहले लंदन में दो तीन जगह में खेला है, उसके देखने के बाद उधर का जो उधर तक जो फेमस टीम था ग्रेट ब्रिटेन टीम, उन्होंने विदड्रॉ कर दिया है आम्स्टरडम से। कई लोगों को आइडिया लग गया है वो हारने के डर से उन्होंने विदड्रा कर दिया करके। 1928 में जो फाइनल आम्स्टरडम में होम टीम नेदरलैंड्स में हुआ है, इंडिया उनको जो जिस तरह से हराया है वो जीता है। इंडिया का पहली बार गोल्ड मेडल मिला है। वो that's a great history has been made in 1928 at Amsterdam.
1932 के लॉस एंजलिस ओलंपिक में तीन ही देश भारत, जापान और अमेरिका ने हिस्सा लिया। भारत ने एक तरफा अंदाज में लगातार दूसरा स्वर्ण पदक अपने नाम किया। भारत ने दो मुकाबलों में कुल 35 गोल दागे। इनमें से 25 गोल दो भाइयों रूप सिंह और ध्यानचंद के नाम रहे। रूप सिंह ने 13 और बड़े भाई ध्यानचंद ने 12 गोल स्कोर किए। 1936 के बर्लिन ओलिम्पिक्स में भारतीय टीम की गोल्डन हैट्रिक पूरी हुई। बर्लिन में भारतीय हॉकी टीम की कमान मेजर ध्यानचंद के हाथों में थी। बिना कोई गोल खाए भारतीय टीम शान के साथ फाइनल मैच में पहुंची। फाइनल मुकाबले में भारत का मुकाबला मेजबान जर्मनी से हुआ और उसे आठ एक से शिकस्त दी। फाइनल मुकाबले में कप्तान ध्यानचंद ने सबसे ज्यादा तीन गोल किए, इक्तदार ने दो, जबकि टेप्सल, जफर और रूप सिंह ने एक एक गोल किया। हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद ने इस आखिरी ओलंपिक में कुल तेरह गोल अपने नाम किए। इस तरह एम्स्टर्डम, लॉस एंजलिस और बर्लिन ओलंपिक को मिलाकर मेजर ध्यानचंद ने कुल उनचालीस गोल अपने नाम कर डाले, जो उनकी इस खेल में बादशाहत को बयान करते हैं। अब चलते हैं 1948 के लंदन ओलंपिक्स की तरफ। इन ओलंपिक खेलों में आजाद भारत ने जोश से लबरेज स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में भाग लिया और अंग्रेजों के देश में उनसे सूद समेत लगान वसूल किया। किशन लाल के नेतृत्व में नई नवेली भारतीय टीम लंदन पहुंची और लीग स्टेज पर शानदार प्रदर्शन करते हुए सेमीफाइनल में नीदरलैंड्स को रोमांचक मैच में दो एक से मात दी। फाइनल में भारतीय टीम के सामने ग्रेट ब्रिटेन की टीम थी। 12 अगस्त को फाइनल मैच खेला जाना था। भारत के लिए ये मैच बेहद खास था क्योंकि इस मुकाबले के ठीक तीन दिन बाद पूरा देश आजादी की पहली वर्षगांठ मनाने जा रहा था। भारत ने फाइनल में ग्रेट ब्रिटेन को चार शून्य से मात देकर लगातार चौथा स्वर्ण पदक जीता। पूरा देश अंग्रेजों के खिलाफ मिली इस जीत के बाद खुशी से झूम उठा था। उन्नीस सौ बावन के हेलसिंकी ओलंपिक्स में भारत ने स्वर्ण पदक जीतकर लगातार पांचवी बार ऐसा कारनामा कर हॉकी में अपनी बादशाहत को बरकरार रखा। सेमीफाइनल में भारत का सामना ग्रेट ब्रिटेन से हुआ, जिसमें भारत ने तीन एक से जीत दर्ज की और पांचवी बार खिताबी मैच में जगह पक्की की। एक बार फिर फाइनल में भारत का सामना था नीदरलैंड्स की मजबूत टीम से, लेकिन भारत ने इस मैच को छह एक के बड़े अंतर से जीतकर मुसलसल पांचवी बार स्वर्ण पदक जीता। भारत की ओर से बलबीर सिंह सीनियर ने सबसे ज्यादा पांच गोल किए और ओलंपिक्स के फाइनल मुकाबले में सबसे ज्यादा गोल करने का ये रिकॉर्ड आज भी कायम है। कप्तान केडी सिंह बाबू ने इन ओलंपिक खेलों में अपनी छाप छोड़ी। उन्हें उन्नीस सौ तिरपन में हेल्म्स ट्रॉफी से नवाजा गया, जो कि दुनिया के सर्वश्रेष्ठ हॉकी खिलाड़ी को दी जाती थी। ये पहला मौका था जब किसी भारतीय खिलाड़ी को ये ट्रॉफी दी गई। अब बात करते हैं 1956 के मेलबर्न ओलंपिक्स खेलों की, जहां भारत ने लगातार छठा स्वर्ण पदक जीता। इस बार की ओलंपिक खेलों की हॉकी स्पर्धा में 12 टीमों ने भाग लिया। भारत ने अपने ग्रुप के सभी मैचेस जीतकर सेमीफाइनल में जगह बनाई और सेमीफाइनल में जर्मनी को एक शून्य से शिकस्त देकर फाइनल में अपनी जगह सुनिश्चित की, जहां उसका सामना था चिर प्रतिद्वंद्वी पाकिस्तान से। उम्मीदों के मुताबिक फाइनल मुकाबला बेहद रोमांचक रहा।
रेफरी की सीटी बजते ही खेल शुरू हुआ। दोनों ही टीमें एक दूसरे के गोल पर लगातार प्रहार कर रही थीं, लेकिन सफलता भारत को मैच के 38वें मिनट में मिले पेनल्टी कॉर्नर पर मिली, जब रणधीर सिंह जेंटल ने गोल करके भारत को बढ़त दिला दी। ये बढ़त आखिर तक कायम रही और भारत ने पाकिस्तान को एक शून्य से हराकर लगातार छठी बार स्वर्ण पदक अपने नाम किया। इस गोल्डन एरा पर क्या कहते हैं ए अरुमुगम?
जो हिस्ट्री है 1964 तक कंटिन्यू रहा है, बारिंग 1960। उस टाइम का जो सिस्टम चला है that throw very good players. For example every calendar year January February March के अंदर नेशनल चैंपियनशिप खत्म होता है, उसी से कोर ग्रुप का प्लेयर निकालते हैं। वो प्लेयर को अच्छी तरह से ट्रेनिंग करते थे। उस जमाने में जो दुनिया में सेंट्रलाइज्ड कैंपिंग का आइडिया ही नहीं था, मगर इंडिया में सेंट्रलाइज्ड कैंप भी चला है 1948, 49 उसी में शुरू हो गया था। हर पोजीशन का कम से कम तीन चार प्लेयर इक्वली कॉम्पिटेंट होते थे। ये mostly Bengal, Chennai, then called Madras, Bombay, उस टाइम अनडिवाइडेड पीरियड में लाहौर, उसके बाद जालंधर, इस जगह एरिया में बहुत सारे टैलेंट को इकट्ठा करके ये टीम सेलेक्ट करते थे। Team selection by and large unbiased हुआ करते थे। That is one of the reason why we excelled for long time. जो टीम सिलेक्शन करने के बाद आपको अंदर एक प्रेशर आ जाता है, कम से कम एक महीने दो महीने ओलिम्पिक्स निकलने के पहले ये जो सेलेक्टेड इंडियन टीम है वो हर जगह ट्रैवल करती थी उस जमाने में। ये नाइनटीन एटीज तक ये, ये सिस्टम चला है। जब वो टीम फॉर एग्जांपल अगर बॉम्बे जाएंगे, बॉम्बे के बेस्ट प्लेयर वो इंडियन टीम के खिलाफ खेलेंगे। आपको इंडियन टीम को कभी कभी इतना मुश्किल हो जाता है उस टीम को हराने में, क्योंकि जो प्लेयर सिलेक्शन नहीं हुए हैं वो और बेटर खेलते थे उस जमाने में। ये this is how they prepared the golden team. Same case repeat होता है हर जगह में। सो कम से कम दो महीने जो, जो टूर टीम करता है उसमें दो तीन चीज हो जाता है। एक तो बेस्ट प्लेयर है सेलेक्ट किया हुआ करके पता चल जाता है, दूसरा है हर जगह गेट मनी कलेक्शन होता है, वही फंड से इंडियन टीम को बाहर भेजा जाता है।
जी जी जी।
जब इतना प्लेयर देखने के आते हैं, हॉकी का प्रोफाइल भी बढ़ा रहता है, है ना। जो वो फॉर एग्जांपल 1948 टीम एक दिन बॉम्बे में खेला, एक दिन जाके पुणे में खेला, तीसरा दिन आके अगेन बॉम्बे में खेला है।
जी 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 जी।
तीनों मैच जो देखने का भीड़ है उस जमाने के पेपर में देखेंगे फ्रंट पेज में आके रहता था। So gate money collection, profile improvement, the quality players excellence, show तीनों मिलके इंडिया का गोल्डन ईरा बना है। 1956 तक हम लोग ये मेडल जीत चुके थे।
लगातार आधा दर्जन गोल्ड मेडल जीतने वाली भारतीय टीम का 1960 रोम ओलिम्पिक्स में सातवीं बार स्वर्ण पदक जीतने का सपना टूट गया और रजत पदक से संतोष करना पड़ा। भारत ने सेमीफाइनल में ग्रेट ब्रिटेन को एक शून्य से हराया और फाइनल में एक बार फिर उसके सामने थी पाकिस्तान की टीम। इस मैच में भारतीय टीम पाकिस्तान के डिफेंस को भेद नहीं पाई और आखिर में यह मुकाबला शून्य एक से हार गई। टूटे सपने को भारत ने उन्नीस सौ चौसठ के टोक्यो ओलंपिक में वापस पूरा किया, जब पाकिस्तान से बदला लेते हुए एक बार फिर स्वर्ण पदक जीता और उन्नीस सौ की कहानी को दोबारा दोहराया। टोक्यो Olympics Mein Bharatiya Hockey टीम की साख दांव पर लगी थी। करोड़ों भारतीय प्रशंसकों की ये ख्वाहिश थी कि टीम इंडिया पाकिस्तान को मात देकर स्वर्ण पदक अपने घर लेकर आए। सेमीफाइनल में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को तीन एक से हराया और फाइनल में जगह बनाई। उधर दूसरे सेमीफाइनल में पाकिस्तान ने स्पेन को तीन शून्य से शिकस्त देकर फाइनल में भारत के खिलाफ खेलने का मौका हासिल किया। पुरुष हॉकी की ओलिम्पिक्स के फाइनल में ये लगातार तीसरी बार भारत और पाकिस्तान का मुकाबला था। दूसरे हाफ में मिले पेनल्टी स्ट्रोक को मोहिंदर लाल ने गोल में तब्दील किया और भारत को एक शून्य से बढ़त दिला दी। पाकिस्तानी टीम ने इसके बाद गोल करने की खूब कोशिशें की, लेकिन वे भारतीय गोलकीपर शंकर लक्ष्मण की दीवार को भेद नहीं पाए। आखिरकार भारत ने इस मुकाबले को एक शून्य से जीता और रोम ओलिम्पिक्स के फाइनल में मिली हार का बदला भी लिया और अपने गले में पहना स्वर्ण पदक। इन ओलिम्पिक खेलों में भारतीय टीम के सदस्य गुरबख्श सिंह ने अपनी यादों को हमसे कुछ यूं साझा किया।
मेरी जिंदगी की सबसे बढ़िया याद वही है, सिक्सटी में इंडिया हार चुका था तो रोम में हारा था। सिक्सटी फोर में जब हम लोग गए तो हम लोग जब फाइनल पहुंचे तो हमारे लिए तो ये बहुत जरूरी था कि फाइनल पहुंच चुके हैं, उससे सिल्वर हमारे पास में आ ही चुका है अगर मैक्सिमम मिनिमम, तो all out go all out for gold, और भगवान ने दिया और पेनल्टी स्ट्रोक से हम लोग जीत गए। और वैसा माहौल तो फिर कभी बनेगा नहीं। और उस टाइम पर देखिए एक बात है कि हम लोग अब बहुत मुश्किल से हम लोग सेमीफाइनल भी पहुंचे थे, क्योंकि एक्चुअली हम लोग दो मैच ड्रॉ कर चुके थे स्पेन और, और जर्मनी के साथ। दो मैच ड्रॉ करने के बाद हम लोग फिर सेमीफाइनल पहुंचे और उसके बाद में फिर टीम अच्छा खेलने लगी, थोड़ा टीम में रिशफल हुआ और उसके बाद में सेमीफाइनल ऑस्ट्रेलिया को हराया थ्री वन और पाकिस्तान को वन जीरो। तो वो यादें तो कभी भूलेगी नहीं। और जब गोल्ड मेडल गले में पड़ा और नेशनल एंथम बजा तो उस टाइम पर आंखों में आंसू आ गए। आज भी जब वो सोचते हैं कि इंडियन फ्लैग ऊपर जाता है और नेशनल एंथम बजता है तो फिर वही याद आ जाती है कि गोल्ड मेडल की। और वही फिर, फिर सिक्सटी सिक्स एशियन गेम्स में हुआ, पहली बार भारतवर्ष ने वो एशियन गोल्ड मेडल जीता, उसमें भी मैं वाइस कैप्टन था, वो भी बहुत अच्छा लगा। सब पूरे के पूरे थे, मिल्खा सिंह और रंधावा और अश्विनी कुमार तो थे ही हमारे जो प्रेसिडेंट थे। उसके बाद में आपके करनी सिंह, राजा करनी सिंह शूटिंग में थे, वो सब के सब वहां पर थे और सब के सब आके मैदान में जब फाइनल विसल बजी तो उसमें वहां पर सबका भंगड़ा और बजने लगा और सब नाचने लगे। तो वो माहौल कभी फिर याद, याद आता है तो बहुत अच्छा लगता है। पहला मौका भी था जब ओलंपिक जाने का, तो बहुत अच्छा लगा। और जो एटमॉस्फेयर था बहुत अच्छा था टोक्यो का एटमॉस्फेयर। फिर कभी मैं उसके बाद में पांच ओलंपिक्स और गया हूँ, किसी हर के डिफरेंट कैपेसिटी में, सिक्सटी एट में प्लेयर, सेवेंटी सिक्स में as a coach, then radio TV commentator also in ninety six, और इस तरह से बहुत से डिफरेंट म्यूनिक में गया था, लास्ट में गया क्या नाम सिडनी दो हजार में। छह में से मेरे को आज भी सबसे अच्छी जो सुनहरी याद है वो टोक्यो की है, इसलिए भी कि वो वहां पर गोल्ड मेडल जीते, इसलिए भी वो मेरी पहली ओलंपिक थी, और इसलिए भी कि वो, वो एटमॉस्फेयर फिर कभी आया नहीं।
उन्नीस के मैक्सिको ओलिम्पिक्स में भारतीय टीम पहली बार ओलंपिक खेलों के फाइनल में नहीं पहुंच पाई। 16 टीमों की इस प्रतियोगिता के सेमीफाइनल में भारत का सामना ऑस्ट्रेलिया से हुआ, जहां उसे दो एक से हार का सामना करना पड़ा। कांस्य पदक मैच में जरूर भारत ने पश्चिम जर्मनी को दो एक से हराकर तीसरा स्थान हासिल किया। इन ओलंपिक खेलों का स्वर्ण पदक पाकिस्तान की हॉकी टीम ने जीता। उन्नीस सौ बहत्तर के म्यूनिख ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी टीम की कमान हरमीत सिंह के हाथों में थी। हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के पुत्र अशोक कुमार, फॉरवर्ड बीपी गोविंदा जैसे युवा सितारों को टीम में जगह मिली थी। भारतीय टीम अपने ग्रुप में शीर्ष स्थान पर रहते हुए सेमीफाइनल में पहुंची, जहां एक बार फिर उसका मुकाबला था चिर प्रतिद्वंद्वी पाकिस्तान से, और इस बार पाकिस्तान ने भारत को दो शून्य से हराया और फाइनल में जाने का उसका रास्ता रोक दिया। कांस्य पदक के मुकाबले में भारत ने नेदरलैंड्स को दो एक से हराया और ओलिम्पिक्स में दसवां पदक अपने नाम किया। टीम के सदस्य अशोक कुमार इस पदक को याद करते हुए कहते हैं,
मेरा सपना था एक ओलंपियन बनने का जब मैंने हॉकी शुरू की थी और मुझे मौका मिला 1972 में जब मैं ओलंपिक की टीम में सेलेक्ट हुआ। उसके पहले 70 में एशियन गेम्स और इकहत्तर में वर्ल्ड कप में भी खेला था। लेकिन ओलंपिक में खेलने का एक अलग ही जुनून होता है, एक अलग ही कहते हैं रुतबा होता है, गर्व होता है और मुझे वो फीलिंग आज भी महसूस होती है जब मैंने अपने उस ओलंपियन बनने के ख्वाब को पूरा होते देखा। हमारे मैच हुए शुरू के, इनिशियल मैच अच्छा खेले हम लोग, जीतते चले गए। हमारा मैच पाकिस्तान से सेमीफाइनल में था और पाकिस्तान ने शुरू में लीड ली थी हमसे एक गोल से और वो दो गोल से जीते थे हमसे। जब पहला गोल था और मुझे याद है कि एक बॉल जो है कृष्णमूर्ति ने, जो हमारे राइट हाफ थे, उन्होंने मुझे गोल के मुहाने पर भेजी फेंकी और मैंने उस बॉल को गोल कीपर के ऊपर कनेक्ट किया और मुझे याद है कि आज तक ऐसी बॉल गोल के अंदर ही जानी चाहिए, वो पता नहीं कैसे बॉल गोल पोस्ट के ऊपर से निकल के बाहर चली गई। तो कुछ हाथ से कुछ सीन जो है वो जज्ब हो जाते हैं, छप जाते हैं दिल पर। तो ऐसी चीजें थी, अगर वो गोल बराबर हो जाता तो हम पाकिस्तान से जरूर जीतते, क्योंकि हमारी टीम ने सत्रह पेनल्टी कॉर्नर अर्जित किए थे उनके खिलाफ में और हम एक भी गोल नहीं कर पाए उनके ऊपर। ये एक दुखदाई घटना थी जिसकी वजह से हमको फाइनल में खेलने का मौका नहीं मिला और सपना यही था कि गोल्ड मेडल लेके ले-, लौटे, जिसमें जिससे कि मैं अपने पिता को और चाचा को वो मेडल दिखा सकूं, मेरी ख्वाहिश थी, लेकिन ऐसा ना, ना हो सका।
उन्नीस सौ छिहत्तर के मॉन्ट्रियल ओलंपिक खेलों में पहली बार एस्ट्रो टर्फ या कृत्रिम घास का प्रयोग किया गया, जो भारतीय हॉकी टीम को बिल्कुल भी रास नहीं आया और भारतीय टीम का प्रदर्शन इन खेलों में अच्छा नहीं रहा। और ओलंपिक हॉकी के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ जब भारतीय हॉकी टीम बिना किसी पदक को लिए घर लौटी। एस्ट्रो टर्फ आने से क्या भारत के प्रदर्शन पर ब्रेक लगा, इस बारे में बात करते हुए बताते हैं पूर्व ओलंपियन एम एम सोमैया।
नाइनटीन 76 मॉन्ट्रियल ओलंपिक से ये एस्ट्रोटर्फ इंट्रोड्यूस किया गया और जो हमारे 75 का जो वर्ल्ड कप विनिंग टीम था, वो ही टीम मतलब जो वर्ल्ड कप जीत के आए थे, वो ही 1976 मॉन्ट्रियल में सातवां नंबर पर आए थे।
जी। जी।
तो सही बात है कि एस्ट्रोटर्फ काफी मतलब उनका इम्पैक्ट एशियन हॉकी पर हुआ और खास कर से करके इंडिया में, क्योंकि हमारे एस्ट्रोटर्फ यहाँ पर पहली बार 81 में आया था, फिर दूसरा एस्ट्रोटर्फ मेरे ख्याल से 85 86 में आया था।
जी।
तो हम लोग लोकल टूर्नामेंट्स घास और ग्रेवल पर खेलते थे और इंटरनेशनल हम लोग एस्ट्रोटर्फ पर, तो फर्क तो पड़ता था।
जी।
मेरे ख्याल से शुरू में हम लोग वो कह सकते थे, लेकिन बाद में जब काफी एस्ट्रोटर्फ आया था देश में तो फिर हम लोग we should have adapted, हम लोग अडेप्ट करना चाहिए था और मेरे ख्याल से बेटर मोर साइंटिफिक ट्रेनिंग हम लोग we could have improved much earlier.
1980 के मॉस्को ओलंपिक्स में पुरुष हॉकी स्पर्धा में छह देशों ने हिस्सा लिया। वासुदेव भास्करन की कप्तानी वाली टीम इंडिया का फाइनल में स्पेन से मुकाबला हुआ और स्पेन ने भारत को कड़ी टक्कर दी। उस समय के दुनिया के सर्वश्रेष्ठ फॉरवर्ड्स में से एक मोहम्मद शाहिद के अच्छे प्रदर्शन की बदौलत भारत मैच में बना रहा। आखिर भारतीय टीम ने चार तीन से विजय हासिल की। ये भारत का आठवां और अंतिम ओलंपिक गोल्ड मेडल था। भारत को 16 सालों बाद स्वर्ण पदक दिलाने में मोहम्मद शाहिद और सुरेंद्र सिंह सोढ़ी की खास भूमिका रही थी। इस जीत के क्या माने हैं, इस बारे में हमने इस टीम के सदस्य जफर इकबाल से बात की।
जो हमारी टीम थी बहुत यंग टीम थी, क्योंकि जो छिहत्तर ओलंपिक्स मॉन्ट्रियल के बाद पूरी टीम डिस्कार्ड हो गई थी इन the in the sense के these players were playing for last couple of years, जैसे अजीत पाल थे, सुरजीत थे, देयर सो मेनी प्लेयर्स और ग्रेट प्लेयर्स जिन्होंने पिछहत्तर वर्ल्ड कप भी जीता था। तो उसके बाद से टीम का डिक्लाइन हुआ और फिर जो हमें एक बहुत नई टीम हमें मिली थी, हम लोग सब यंग थे, शाहिद, सोमाया, फर्नांडिस, बस उनका तो बस एक नया एक वो था, मगर उसमें भी जीतना हमें मुश्किल हो गया था। यानी मैं I still remember कि बहुत अच्छे मैचेस हमने यानी बचाए हैं, यानी हम पोलैंड से हम हार रहे थे भाई, और लास्ट मिनट में, डाइंग मिनट में गोल किया हम लोगों ने। स्पेन से हम हार रहे थे, यूरोपियन चैंपियन थी, उससे हम हार रहे थे, तो हमने फिर उनको इक्वलाइज करके then we came in the first two, जिससे कि हमने फिर उनसे फाइनल खेला। मगर फाइनल में कुछ प्लेयरों ने बहुत अच्छा किया, जैसे Mohammad Shahid played the entire tournament exceptionally good, और मैं अभी भी कहता हूँ कि अगर वो इतना अच्छा नहीं खेलता तो we might have you know not performed very well. ये ज़रूर है कि टीमें बहुत अच्छी भी नहीं थी, वही भारी पड़ रही थी हमारे ऊपर कि भाई हम जैसे कहते हैं भाई ऊपर वाले का नाम लेके हम लोग जीते, और इसलिए जीते कि वो Spain was a much more experience team, बहुत अच्छी टीम थी। यानी और मेरा एक्सपीरियंस से एक ही था कि जब हम फाइनल में हम जब पहुंचे थे कि हमारा मैच स्पेन से, और Spain is having a very strong team, उसमें बहुत अच्छे अच्छे अमात अमात सब लोग थे जो जो तीन तीन ओलंपिक्स खेले हुए थे। तो हमें बस डर ये था कि भाई ये बड़ा अच्छी टीम है, मगर हमें ये भी कॉन्फिडेंस था कि हम मारेंगे। ये मुझे अभी भी याद है कि हाँ मुसीबत कर दी थी, मगर मैं ही रशर था।
लेकिन अमात ने एक बार तो मुसीबत कर दी थी।
I used to run to to defend like a Rohit Das, मगर इतना अच्छा नहीं था जितना वो आजकल रोहित दास है। मगर हम ये चाहते थे कि भाई ये यानी ये कॉन्फिडेंस था, यानी इतना दिल गुर्दा हमारा कह रहा था हम जीतेंगे इनसे, हम यानी इनको जीत लेंगे। यानी जब ये एक लय आ जाती है किसी टीम में तो फिर वो जीतता ज़रूर है।
उन्नीस सौ चौरासी के लॉस एंजलिस ओलंपिक खेलों में जफर इकबाल की कप्तानी में भारतीय हॉकी टीम ने भाग लिया, जो टीम लगातार पदक की दौड़ में रहती थी, इस प्रतियोगिता में पांचवें स्थान पर आ गई थी। उन्नीस सौ अट्ठासी के सोल ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी एक पायदान और नीचे आई और उसका स्थान रहा छठा। बात अगर उन्नीस सौ बानवे के ओलंपिक खेलों की करें तो बार्सिलोना में आयोजित इन खेलों में भारत एक पायदान और नीचे लुढ़का और उसका स्थान हो गया सातवां। भारत की गिरावट का यही सिलसिला कायम रहा और उन्नीस सौ छियानवे के एटलांटा ओलंपिक खेलों में भारतीय टीम आठवें स्थान पर रही। 2000 के सिडनी ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी टीम फिर कुछ खास नहीं कर पाई और सातवें स्थान पर रही और ग्रुप स्टेज में ही बाहर हो गई। भारतीय हॉकी टीम की यही स्थिति एथेंस ओलंपिक खेलों में भी रही, जहां भारत का स्थान रहा सातवां। भारतीय पुरुष हॉकी के लिए सबसे खराब साल रहा 2008, जब बीजिंग ओलंपिक खेलों में भारतीय पुरुष हॉकी टीम क्वालिफाई नहीं कर पाई। क्या कारण रहे और जानते हैं एम अरुमुगम से।
यो हम इतना डिकेड से हमारा हॉकी थोड़ा थोड़ा डिके होते जा रहा था, उसका नतीजा 2008 में निकला है। That means slowly we were losing and finally we lost in 2008। 2006 में 2008 ओलंपिक क्वालिफायर के लिए फॉर्मेट चेंज हुआ था। उसके मुताबिक पहले जो फॉर्मेट होता है कॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप में जीतने वाला को डायरेक्ट एंट्री मिलता है ओलिम्पिक्स में, वो था ही था। उस टाइम क्या क्या था, एशियन गेम्स फाइनल में फर्स्ट थ्री को उन्होंने डायरेक्ट एंट्री दिया था, उसमें इंडिया ने फोर्थ फिनिश हुआ है, उसके वजह से डायरेक्ट एंट्री नहीं ले पाई है। सबसे आसान तरीका जो था वो खो दिया इंडिया ने। उसके बाद उन्होंने ये था दो टूर्नामेंट लगाया था, एक दो कॉन्टिनेंट में इंडिया का एंट्री हुआ था, चिली में जो ओलंपिक क्वालिफायर हुआ है उसमें एंट्री मिला है। उसमें कंडीशन यही था only the winner will qualify for the Olympics. Asian Games में first three will qualify for the Olympics, but in the in the world Olympic qualifier दो टूर्नामेंट हुआ था, दोनों में only winners will qualify for the Olympics. उसी में इंडिया का प्रिपरेशन ठीक नहीं था। इंडियन टीम चिली को गया था ओलंपिक क्वालिफायर खेलने के लिए। उस टाइम अपना जो कार्वालो ओलंपिक प्लेयर था लेफ्ट ऑफ, वो कोच थे। 2007 में हम लोग एशिया कप जीते थे, सेवन वन से फाइनल में कोरिया को जीते थे। हम लोग उसका थोड़ा ज्यादा दिमाग में लेके हम लोग ये जो कोरिया उस टाइम में होता था हमेशा एशिया का नंबर वन टीम, जब उनको 2007 में सेवन वन फाइनल में हराया, चेन्नई में हुआ था ये एशिया कप, इंडिया थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट हो गया था, जबकि वो लोग भूल गए हैं एक साल पहले 2006 एशियन गेम्स में हम लोग ब्रॉन्ज मेडल भी नहीं ले पाए हैं। ये थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस जो एशिया कप का वजह से मिला है वो है। दूसरा जो बेस्ट अवेलेबल टैलेंट था अपने पास, the world's best coach Charlesworth था, उनको हम लोग इग्नोर किए हैं। जब उधर गए हैं पूल मैच में भी इंडिया ग्रेट ब्रिटेन से हरा है, जो फाइनल मैच में उसमें भी इंडिया ग्रेट ब्रिटेन से हरा है। पहली बार हुआ है एक टीम से दो बार हम लोग एक ही टूर्नामेंट में हारे हैं। Overall this are all the reasons for India not qualifying for the Eight Beijing Olympic.
2012 के लंदन ओलंपिक खेलों में यूरोप की हॉकी की फिर एक बार तूती बोली और 12 टीमों के इस टूर्नामेंट में जर्मनी ने नीदरलैंड्स को हराकर अपना चौथा स्वर्ण पदक हासिल किया और भारत बिना किसी जीत के टूर्नामेंट में आखिरी स्थान पर रहते हुए पदक दौड़ से बाहर हो गया। 2016 के रियो ओलंपिक खेलों में अपने खेल में कुछ सुधार के संकेत दिए भारतीय हॉकी टीम ने और लीग के पांच में से दो मैचेस जीतकर क्वार्टर फाइनल राउंड में जगह बनाई, लेकिन पी आर श्रीजेश की अगुवाई वाली भारतीय टीम अंतिम आठ में बेल्जियम को नहीं हरा पाई और एक तीन से हार कर मेडल राउंड से बाहर हो गई। जब पूरी दुनिया कोविड 19 की महामारी से जूझ रही थी और 2020 के टोक्यो ओलंपिक खेलों को एक साल के लिए आगे बढ़ा दिया गया था, उसी समय भारतीय हॉकी टीम वापसी के लिए बेताब थी और 41 साल बाद तमाम आशाओं को लेकर टीम टोक्यो पहुंची थी। टीम की कमान मनप्रीत सिंह के हाथों में थी। सीनियर और युवा खिलाड़ियों के तालमेल की बदौलत भारत ने शानदार प्रदर्शन करते हुए जर्मनी को पांच चार से हरा कांस्य पदक जीतकर चार दशक का पदकों का सूखा खत्म किया। यह है पूर्व भारतीय प्रशिक्षक अजय कुमार बंसल की राय।
दो चीजें होती हैं। एक तो होता है कि हमने कोई मेडल जीता ओलंपिक में, एक वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन भारत जैसे देश में जो पहले लगातार सात आठ गोल्ड मेडल जीत चुका हो, उसके बाद एक लंबा सा चालीस साल का गैप आ गया हो बीच में और फिर एक मेडल आया हो, तो वो एक बहुत बड़ी बात होती है देश के लिए, खिलाड़ियों के लिए और जो भी लोग हॉकी से जुड़े हुए हैं उन लोगों के लिए। तो इस जुड़ाव में इसने बहुत बड़ा काम किया पदक ने और लोगों में एक फिर से ये भावना आई कि हाँ हम कर सकते हैं। क्योंकि जब लंबे समय तक आप नाकामयाब हो तो ऐसा लगने लगता है कि नहीं यार छोड़ो, ये हमारे बस की बात नहीं है। ऐसी एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, तो लोगों के दिमाग में ये बात आ जाती है। लेकिन जब पिछली बार हमने ये पदक जीता तो फिर से लगने लगा सबको कि नहीं ये हमारी रीच में है कोई भी पदक। इसलिए मैं उसको मानता हूँ कि ये एक तरह से बूस्टर था इंडियन हॉकी के लिए।
अब थोड़ी बात महिला हॉकी की करते हैं। 2020 के टोक्यो ओलंपिक खेलों में मेडल तक पहुंचते पहुंचते रह जाने वाली भारतीय महिला हॉकी टीम रांची में क्वालिफाइंग टूर्नामेंट में अपना स्थान सुरक्षित करने में असफल होने के बाद पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों में हिस्सा नहीं ले पाएगी। भारतीय महिला हॉकी टीम ने पहली बार 1980 मॉस्को ओलंपिक खेलों में भाग लिया था और ये पहली बार था जब ओलंपिक खेलों में महिला हॉकी को भी शामिल किया गया था। इस प्रतियोगिता में भारतीय महिलाएं चौथे स्थान पर रही, जो उनका अच्छा प्रदर्शन कहलाएगा। छब्बीस सालों के लंबे अंतराल के बाद 2016 में रियो ओलंपिक खेलों के लिए महिला हॉकी टीम ने क्वालिफाई किया, लेकिन 12 टीमों के इस टूर्नामेंट में भारतीय टीम को आखिरी स्थान ही हासिल हुआ। रियो ओलंपिक खेलों में महिला टीम हार जरूर गई, लेकिन इससे बहुत कुछ सीखने को मिला और इसका फायदा मिला अगले यानी टोक्यो ओलंपिक खेलों में। इन खेलों में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को हराया और सेमीफाइनल में अर्जेंटीना से उसे तीन चार से शिकस्त का सामना करना पड़ा और भारतीय टीम मेडल से जरूर चूक गई। भारतीय हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल से हमने बात की।
ओलंपिक किसी भी खिलाड़ी के लिए एक बहुत बड़ा सपना होता है, एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म होता है, क्योंकि कोई भी खिलाड़ी वहां पे पहुंचने के लिए और अपनी कंट्री को वहां रिप्रेजेंट करने के लिए या मेडल जीतने के लिए बहुत मेहनत करता है। बहुत सालों की मेहनत होती है कि जब आप सोचते हो कि आप अपनी कंट्री को ओलंपिक्स जैसे एक इवेंट जो सबसे बड़ा एक ग्लोबल इवेंट होता है स्पोर्ट्स का, वहाँ पे आप रिप्रेजेंट करो। सो I think मैंने 2016 रियो ओलंपिक्स खेला और 2020 टोक्यो ओलंपिक्स जहाँ पे वुमेन्स हॉकी टीम ने पहली बार हिस्ट्री में फोर्थ फिनिश किया था। तो वो काफी सारी ऐसी यादें हैं जो हमेशा ही हमारे साथ रहेंगी कि हम मेडल से बहुत क्लोज जाके थोड़ा चूके थे।
अब जब 2024 के पेरिस ओलंपिक खेलों में तमाम आशाओं को लेकर एक बार फिर भारतीय पुरुष हॉकी टीम उतरने वाली है, टीम चाहेगी कि उसके मेडल का रंग बदले, लेकिन ओलंपिक खेलों में ये इतना आसान नहीं होता। टीम को मौजूदा Olympic champion Belgium, Australia, New Zealand, Argentina और आयरलैंड के साथ एक मजबूत पूल बी में रखा गया है। 2023 के एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीती हुई भारतीय हॉकी टीम पेरिस 2024 में 27 जुलाई को अपने अभियान का आगाज न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच खेलकर करेगी। पेरिस ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी टीम से कितनी उम्मीदें हैं, आइए जानते हैं पूर्व भारतीय हॉकी कप्तान अजीत पाल सिंह से।
वर्तमान टीम को मैं ऐसे देखता हूँ कि ये ओलंपिक खेलने के लिए जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि पूरी तैयारी से जा रहे हैं, तैयारी से जाएंगे, क्योंकि इनके ऊपर हमारी बहुत सारी उम्मीदें हैं। ठीक है, ओलंपिक छोटा कंपटीशन नहीं होता, बहुत बड़ा, मतलब ओलंपिक से या वर्ल्ड कप से किसी फील्ड के में बड़ा कंपटीशन हो ही नहीं सकता। तो उसके लिए जा रहे हैं, तैयारी करके जा रहे हैं और इनके ऊपर उम्मीदें इतनी है कि पहले ये ब्रॉन्ज मेडल लेके आए थे टोक्यो से, तो ये उम्मीदें हैं कि कम से कम इसको इसको ऊपर करें। और मैं चाहता हूं कि हाँ भी टीम हमारी मेडल लेके आए, मेडल कोई भी हो कोई बात नहीं। मेरी इनके साथ शुभेच्छाएं हैं और मुझे लगता है कि लड़के मैंने देखे थे मजबूत हैं, फिटनेस में ठीक लग रहे हैं। इनको भी पता है कि ये ओलंपिक खेलने जा रहे हैं। इनके इनके यहाँ दिमाग में, ब्रेन में रहती होगी सोते जागते कि यार वहाँ जा रहे हैं, ओलंपिक से बड़ा कंपटीशन कोई है ही नहीं।
भारतीय टीम के बारे में अशोक कुमार कहते हैं,
देखिए, जहाँ संभावनाएं हैं वहां तो परिणाम निकलने जरूरी हैं। इन्हीं बातों के लिए पिछले ओलंपिक में हमने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था चालीस इकतालीस साल के बाद। अब जो है आंखें हमारी परफॉर्मेंस के ऊपर भारत की टीम के इस ओलंपिक में, पेरिस ओलंपिक में इस टीम के ऊपर है। मुझे आशा नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है जिस तरह से टीम खेल रही है और हमारे खिलाड़ी खेल रहे हैं, हमको मेडल तो जीतना ही है और ये अगर गोल्ड में मिलता है तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी भारत के लिए कि हमारी टीम इसमें गोल्ड मेडल लेके लौटे। पोडियम पर हम खड़े होंगे इतना मुझे यकीन है, लेकिन वो पोडियम पर खड़े होकर गोल्ड मेडल अगर गले में डालते हैं और मिलता है तो भारत के लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, देश के लिए उपलब्धि होगी।
ये है राय अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी जुगराज सिंह की।
देखिए, इस बार डेफिनेटली ब्रॉन्ज का जो कलर है वो चेंज होने वाला है और हमारी टीम जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, अच्छी टीम है, अच्छा परफॉर्मेंस चल रहा है, so hopefully it will be converted into gold.
क्या कहते हैं भारतीय हॉकी टीम के एक मजबूत सदस्य हार्दिक सिंह।
ओलंपिक में सर यही है कि अपने जो भी हमारे काम है उसको हम हंड्रेड परसेंट रख के आएँ और पोडियम में हम बैठें इस बार और गोल्ड जीतें।
क्या लग रहा पोडियम पे आ जाएंगे?
ज़रूर सर, इसीलिए तो हम तैयारी कर रहे हैं अपनी और उसके बाद काफ़ी टीम्स अच्छी भी है और, और हमारी भी टीम काफ़ी अच्छी है, तो देखते हैं क्या होता है।
ये हैं भारतीय पुरुष हॉकी टीम के फॉरवर्ड आकाशदीप सिंह।
अभी जो टॉप फाइव टीम्स हैं उनमें से कोई भी टीम ओलंपिक जीत सकती है। उनमें इतनी कैपेसिटी है जो इतना स्टैंडर्ड के साथ खेलते हैं, उनमें से कोई भी टीम ओलंपिक खेल सकती है। तो हमारा एम यही है अभी हम मेडल का कलर चेंज करें इस बार।
टोक्यो ओलंपिक खेलों में भारतीय टीम के कप्तान रहे और वर्तमान हॉकी टीम के सदस्य मनप्रीत सिंह।
डेफिनेटली कि हम लोग यही तैयारी करेंगे हमारा जो लास्ट टाइम ब्रॉन्ज है इस बार हम लोग कलर चेंज करें, बट आसान नहीं होगा कि डिफिकल्ट रहेगा क्योंकि ओलंपिक्स हैं तो हमेशा ओलंपिक्स में यही होता है कि आप किसी भी टीम को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए और आपको हर मैच में अपना हंड्रेड परसेंट दोगे तभी आप अपना जो रिजल्ट है आप, आप अच्छा कर पाओगे। तो यही है, कोचेस का भी यही मानना और पूरी टीम का यही मानना कि हमें हर मैच में अपना अच्छा करना है और हर मैच को एक स्टेप लेकर आगे बढ़ना।
भारतीय गोलकीपर और पूर्व भारतीय कप्तान पी आर श्रीजेश।
एक ओलिम्पिक्स का जर्नी पहले से शुरू हो गया था हमारा। अभी देखा जाए तो लास्ट प्रिपरेशन है, जैसे रिहर्सल बोल सकते हैं हम लोग। तो मेरे हिसाब से मेरे लिए एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है आगे और हार्डवर्क करने का।
ओलंपिक खेलों का जब भी जिक्र आता है तो हॉकी का जिक्र जरूर आता है। 140 करोड़ भारतीयों की निगाहें और शुभकामनाएं लेकर जब पेरिस में भारतीय हॉकी टीम उतरेगी तो हमें उससे सिर्फ एक ही उम्मीद होगी, gold for team India. Cheer for Paris.
अभी आप सुन रहे थे Cheer for Paris का चौथा भाग, ओलंपिक खेलों में भारतीय हॉकी। स्वर महेंद्र सिंह लालस, आलेख और प्रस्तुति मोहम्मद शाहिद आज़मी।